B.Ed first year में आपको internship के लिए school choice Kaise भरनी है, कैसे आपको अलॉटमेंट लेटर मिलेगा, इसका कंप्लीट प्रोसेस आज के video में जानने वाले हैं। हमेशा की तरह यूजफुल जानकारी दूंगा, तो video को लाइक, share और channel को subscribe करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए आपको गूगल पे आ जाना है। गूगल पे शाला दर्पण लिख के सर्च करेंगे। सबसे ऊपर जो वेबसाइट आ रही है इसी वेबसाइट पे आपको आना है। यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको एक internship का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं internship का ऑप्शन दिया हुआ है, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि पोर्टल एक्टिवेट हो चुका है। यहाँ पर कैंडिडेट लॉगिन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूजर आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड दर्ज करके लॉगिन करना है। अब यहाँ पर यूजर आईडी और पासवर्ड पता करने के लिए या तो आप सर्च यूजर नेम पे क्लिक करेंगे या फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। दोनों में से कोई से भी ऑप्शन पे आप क्लिक करके यूजर आईडी और पासवर्ड पता कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले उस जिले का चुनाव करेंगे जिस जिले में आपका कॉलेज है, जहाँ से आप B.Ed कर रहे हो। उसके बाद यहाँ पर कोर्स टाइप चुनेंगे, आपके पास कौन सा कोर्स है तो यहाँ पर B.Ed सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपकी कॉलेज का नाम क्या है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। मैं उदाहरण के लिए बता रहा हूँ, आप सही से अपने कॉलेज का नाम सेलेक्ट करें। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए 2021-22 का ऑप्शन आ चुका है, तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, यानी सबसे लास्ट वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको स्टूडेंट के नाम के शुरू के दो अक्षर यहाँ पर इंग्लिश में इस तरह से टाइप कर देने हैं। उसके बाद ये कैप्चा कोड यहाँ पर दर्ज करेंगे, सर्च पे क्लिक करेंगे। अब इस कॉलेज में इस नाम से जितने भी स्टूडेंट होंगे वो आ जाएंगे और उनकी माँ का नाम यहाँ पर आ जाएगा। तो आपको स्टूडेंट का नाम और माता का नाम देख लेना है और इससे कंफर्म करना है कि आपका नाम कौन सा है। उसके बाद यहाँ पर गेट यूजर नेम का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नंबर भी मिल जाएंगे, तो यहाँ पर गेट यूजर नेम पे आप क्लिक करेंगे। अब इस पर क्लिक करते ही आपसे एक नंबर मांगे जाएंगे, तो यहाँ पर आपको वो नंबर दर्ज करने हैं, वो मोबाइल नंबर दर्ज करने हैं जो आपने पीटीटी और B.Ed में दिए हैं। उसके बाद यस पे क्लिक करेंगे, ओटीपी आएगा, ओटीपी देंगे और वैलिडेट पे क्लिक करेंगे। वैलिडेट पे क्लिक करते ही यहाँ पर आपको यूजर नेम मिल जाएगा और पासवर्ड भी मिल जाएंगे। इसी के साथ ये यूजर नेम और पासवर्ड आपको आपके मोबाइल पर भी मिल जाते हैं, एसएमएस के माध्यम से आपको मोबाइल पर भी भेज दिए जाते हैं। तो अब यहाँ पर आपको दोबारा से वैलिडेट पे क्लिक नहीं करना है, नहीं तो पासवर्ड चेंज हो जाएंगे। क्लोज पे क्लिक करेंगे और कैंडिडेट लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अब यूजर आईडी पासवर्ड जो अभी आपको मिले हैं कैप्चा कोड और दर्ज करके लॉगिन कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको पासवर्ड चेंज करने होंगे। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको लगाना होगा जिसमें कैपिटल लेटर, एक स्मॉल लेटर, नंबर और एक स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए ताकि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बन सके। उसके बाद एक पुराना वाला पासवर्ड सबसे पहले आपको दर्ज करना है जो आपको मिला है। उसके बाद नया पासवर्ड यहाँ पर आप सेट कर देंगे। तो पासवर्ड दर्ज करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे, पासवर्ड सक्सेसफुली अपडेट हो जाएंगे, ओके करेंगे। दोबारा से यूजर नेम और नए वाले पासवर्ड यहाँ पर दर्ज करेंगे, कैप्चा कोड दर्ज करेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर स्टूडेंट की जो प्रोफाइल है वो लॉगिन हो जाएगी, स्टूडेंट की सभी डिटेल आ जाएगी। स्टूडेंट की डिटेल चेक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो कंप्यूटर का आइकन बना हुआ है इस पर आएंगे और यहाँ पर internship रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन मिल जाता है, इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर स्टूडेंट चॉइस का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ डिटेल दिखाई देगी, तो यहाँ पर आपको गो का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पे जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर एक्शन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो एक्शन बटन पे यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है टेंथ क्लास में आपके पास कौन सा माध्यम था, हिंदी था, इंग्लिश था, तो वो यहाँ पर आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम हिंदी सेलेक्ट कर लेते हैं, ओके करेंगे। अब यहाँ पर आपको school choice भरनी है जिसमें कम से कम आपको पंद्रह स्कूल ऐड करनी है और अधिकतम आप बीस स्कूल तक ऐड कर सकते हैं।
बीस विद्यालय आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, कम से कम पंद्रह ऐड करें। सबसे पहले जिले का चुनाव करेंगे, उसके बाद यहाँ पर तहसील या ब्लॉक चुनेंगे, उसके बाद इस तहसील या ब्लॉक में जितने भी विद्यालय होंगे, जितने भी स्कूल होंगे, वो सभी आपके सामने आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से स्कूल को पहला स्कूल सेलेक्ट कर लेंगे। निन्यानवे परसेंट यही चांस रहते हैं कि जो पहला स्कूल आप सेलेक्ट करते हो वही आपको मिलता है, वही अलॉट होता है। तो आप अपने हिसाब से पहला अपने हिसाब से सही से सिलेक्ट करें। मैं यहाँ पर आपको उदाहरण के लिए बता रहा हूँ, आप अपने हिसाब से सही से school choice select करके ऐड पे क्लिक करेंगे तो स्कूल यहाँ पर ऐड हो जाएगा। इसी तरीके से चलिए दूसरा भी ऐड कर लेता हूँ। दूसरा स्कूल भी यहाँ पर इसी तरीके से सिलेक्ट करेंगे और ऐड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर स्कूल ऐड हो जाएगा। आप देख सकते हैं इस तरह से स्कूल ऐड होते जाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप किसी को ऊपर ले जाना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके ऊपर ले जा सकते हैं स्कूल को, और अगर उसे नीचे ले जाना चाहते हैं तो यहाँ से नीचे भी ले जा सकते हैं। डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो चलिए हम यहाँ पर पंद्रह स्कूल को ऐड कर लेते हैं। तो आप एक एक करके पंद्रह स्कूल ऐड कर लीजिए। आप चाहें तो अलग अलग ज़िले की भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर फर्स्ट सेकंड स्कूल यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि निन्यानवे परसेंट चांस यही रहता है कि फर्स्ट मिलेगी, नहीं तो आपको सेकंड पक्का मिलेगी। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड आप ध्यान से देख लीजिए, जो भी आपने school choice यहाँ पर भरी है। एक एक करके school choice इस तरह से ऐड कर लेंगे। पंद्रह कम से कम ऐड करनी है, मैंने आपको बता दिया है। सभी यहाँ पर ध्यानपूर्वक चेक करने के बाद आपको यहाँ पर इन school choice को सेव करना होगा। तो सेव करने के लिए यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सेव बटन मिल जाएगा। जैसे ही सेव बटन पे क्लिक करेंगे school choice successfully save हो जाएगी। क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद दोबारा से जब आप कैंडिडेट की यूजर आईडी और पासवर्ड दर्ज करके लॉगिन करेंगे, internship रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि school choice successfully submit हो चुकी है और डेट भी यहाँ पर मेंशन की हुई है। तो यहाँ पर आप इसी का प्रिंट आउट निकाल कर स्टूडेंट को दे देंगे। अगर आपने school choice किसी और की भरी है तो यहाँ पर कंट्रोल प्लस पी प्रेस करेंगे और इसका प्रिंट आउट निकाल कर स्टूडेंट को दे देंगे। यहाँ पर देखिए school choice submit हो चुका है। जब स्कूल अलॉट होगा तो यहीं पर आपको अलॉटमेंट लेटर मिल जाएगा। प्रिंट का ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा, इस पर क्लिक करके आप अलॉटमेंट लेटर प्रिंट कर पाएंगे और वो अलॉटमेंट लेटर आप स्कूल में ले जाकर दे देंगे और आपको वो स्कूल अलॉट हो जाएगा। तो दोस्तों ये कंप्लीट प्रोसेस होता है B.Ed first year का school choice बनने का। school choice process शुरू हो चुका है। उम्मीद करता हूँ आपको कंप्लीट जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर video में कुछ भी पसंद आया हो तो please like करिए, share करिए और अगर आप channel पर नए हो तो channel को subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अगर हमारी मेहनत पसंद आई है, video अच्छा लगा है तो comment में जरूर बताइए। अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है या फिर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो बेझिझक comment में बताइए। comment सेक्शन में हम उसके बारे में बात करेंगे और अगर कोई ज़रूरी टॉपिक हुआ तो हम उस पर video भी जरूर बनाएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।